हेलो फ्रैंस खमा गणी वेलकम बैक टू स्वादो सेहब और आज स्वादो सेहब मैं बनाने जारी हूँ नारियल पाग बहुत ही इजीली बनने वाली यह मिठाई है और बहुत कम इंग्रीडियंट्स में बहुत फटाफट बन करके तयार हो जाती है तो चलिए नारियल पाग कि ज़रत नहीं है बस दरदरा साथ इसको पीस लीजे और माप करके यह जो कप है यह मैंने दो कप लिए है आप कोई भी कप का टोरी ले लीजे उसमें आपको बस यह अंदाजा लगा लेना कि कितना आपने नारियल लिया है तो आप चाहें तो दो कप ले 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 या तीन काट लिया है थोड़े से मैं पिस्ता ले रही हूं और साथ ही दो चमच मैं इसमें खसकस ले रही हूं जिसको पॉपी सीर्स भी बोलते हैं अब यह जो ड्राइफूर्स है इनको हलका सा हमें रोस्ट करना है लगबग एक मिनिट के लिए लो फ्लेम पर इनको रोस्ट कोई भी मोईस्चर है तो वह ना रहे मोईस्चर इसके अंदर बिल्कुल भी तो ड्राइफूर्स डालने से जो नालियल पाग है उसकी रिचनेस बढ़ जाएगी अगर आप इसमें थोड़े से और एड़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं या एक दो ड्राइफूर्स अगर आ अज़्ट कर लिए तो नहीं है तो आप किप भी कर सकते हैं इसको देखे या इसको 1 मिनिट रोस्ट कर लिया हैं अब इन ड्राइफूर्स को नायल के अ अंदर मिंक्स कर देंगे अब मैं एक पैन में दो कप चीनी ले रही हूँ यानि कि जितना मैंने नारियल लिया था उतनी ही मैंने चीनी लिया इसलिए मैंने आपको कहा था कि इसमें को खास मेजरमेंट नहीं है आप ये देखने कि कितना आपने नारियल लिया है उसी हिसाब से आप चीनी ले लें और चीनी का आधा इसक में पानी ले लेना है तो एक कप मैंने पानी इसमें एड़ कर दिया है आप गैस की फ्लेम को आउन करके और चीनी को थोड़ा सा मेल्ट होने देंगे और जब तक चीनी मेल्ट होती है कोई भी आप प्लेट जिसके अंदर नारियल पाग आप जमाएंगे उसको आप पहले ही गी से ग्रीज कर लें तो ये काम आप पहले ही करके रखें इदर देखिए चीनी में उबालाना शुरू हो गया अब इसको थोड़ा सा ठिक करेंगे हमें इसकी एक तार की चाशनी बनानी है तो गैस की फ्लेम को हाई रखते वे आप चीनी को उबाल लें और ये जब थोड़ी सी गाड़ी हो जाए तो आप दो उंगलियों में इस तरीकी से रब करते वे चेक कर लें एक तार की चाशनी आपको बनानी है ये देखे एक तार बन चुका है इस चाशनी में तो जब चाशनी तयार हो जाए तो उसके बाद में गैस की फ्लेम को एकदम लॉक कर देंगे और जो नारियल और ड्राइपूर्स का मिक्चर हमें तयार करके रखा है वो इसके अंदर एड़ कर देंगे और अब फिससे गैस की फ्लेम को मीडियम करके और लगबग देड़ से दो मिनिट के लिए इसको हम कुक करेंगे इसको थोड़ा सा हमें गाडा करना है यानि कि जमने वाली कंसिस्टेंसी पर इसको लेकर के आना है तो इसको डेड़ दो मिनिट के लिए आप मीडियम फ्लेम पर पकालें तक यह थोड़ा सा थिक हो जाए तो यहां आप देखी यह थोड़ा सा ठिक हो गया है और अब यह जमने वाली consistency पर आ चुका है तो जब यह इस stage पर आ जाए तो आप gas की flame को बंद कर दें और फटाफट इसको grease की भी plate के अंदर transfer कर लें और चम्मच से इसको फैला दें चारों तरफ कोई भी आप कटोरी के उपर या चम्मच के उपर थोड़ा सा घी लगा लें और उससे बिल्कुल अच्छे से इसको फैला दें ताकि यह उपर से बिल्कुल even हो जाए और बस अब इसको लगबग आदे गंटे के लिए सैट होने के लिए छोड़ देते हैं फटाफट यह सैट हो जाता है जादा टाइम नहीं लगता तो आदे गंटे के लिए इसको छोड़ दें तकि यह अच्छे से सैट हो जाए और जब ये आदे गंटे में अच्छे से सैथ हो जाए तो आप इसको पीसिज में कट कर लें जादा टाइम नहीं लगता है इसको सैट होने में तो ये देखें कितनी जटपट हमारा नारियल पाक बन करके तयार हो गया बहुत ही टेस्टी लगता है ये खाने में फटाफट बनने वाली मिठाई है तो प्रेंस आप भी ज़रू ट्राइ कीजेगा ये नारियल पाक की रेसिपी कैसी बनी आपको कैसी लगी मेरे साथ में कमेंट बॉक्स में आपके कमेंट जरू शेयर कीजेगा फिर मिलते हैं किसी नहीं रेसिपी के साथ में इसी चैनल पर तब तक के लिए बाई स्टे कनेक्टेड हैपी कुकिंग